हेलो दोस्तो, इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि आप अपने योणो SBI मोबाईल अप्लिकेशन से अपने SBI क्रडिट कार्ड का पिन कैसे री सेट कर सकते हैं या चेंज कर सकते हैं अगर आप खूल गए हैं तो आप इसे री सेट भी कर सकते हैं अगर आपको पता है तो आप चेंज भी कर सकते हैं तो बड़ा सिंपल सा प्रोसीजर है मैं आपको पूरा बता हूँगा वीडियो को पूरा देखना एंट तक देखना अगर कोई भी दिक्कत आया तो आप कमेंट करके नीचे मुझसे पूर सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब क करना बिल्कुल मत भूलना तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं जैसे कि अब आप देख पा रहे हैं कि मैंने यह नो सब्सक्राइब करना है तो मैं आपको उसकी वीडियो का भी लिंक देदू है मैंने वह वीडियो भी बनाई हुए डिस्क्रिप्शन में जाकर चेक कर स तो जैसे आप देख पा रहे हैं यहां पर मोर डिटेल्स लिखा हुआ है तो मोर डिटेल्स पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको आपकी पूरे कार्ड की डिटेल शो करेंगा कि आपका कितना उट्सेंडिंग है कितने लिमेट है कितना आपने यूज कर लिया तो आप आप नीचे यह point देख रहे थे आप इस पर click करेंगे तो यहां पर आपको दिख रहा है manage pin हम click करेंगे manage pin पर जैसी हम click करेंगे तो यह आपको एक OTP send करेगा आपके registered mobile number पर जैसी OTP verification के लिए आपको OTP receive होगा आपको यहां fill करना है आप फिल करके इसको submit करोगे तो यह आपको दिखाएगा कि आप अपना pin set कर सकते हो कि जो कि four digit का होगा मैं आपको suggest करूँगा कि आप unique pin रखने की कोशिश करने कोई भी sequence में number मत रखना या repeat मत करना जादा number को या सारे number एक जैसे मत रखना unique रखने की कोशिश करना जितना strong हो जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि मैंने अपना pin लिख लिए सेट कर लिया तो मैं submit पर क्लिक करूँगा तो screen पर आपको successfully pin set करने का message शो करेगा जैसे कि आप देख पा रहे हो future की transaction के लिए आपका ये pin set हो जाएगा आप इससे future में कोई सी भी transaction कर सकते हो credit card से आशा करता हू हूँ हूँ हूँ